यदि आपकी करक राशी है तो आपके लिए यहां लाल किताब के अनुसार कुछ जरूरी सला दी जा रही है जल तक तो प्रधान करक राशी के कारक ग्र चंद्र और मंगल माने गए हैं जबकि इसका स्वामी ग्र चंद्र है करक लगन की बाधक राशी वर्षब तथा बाधक ग्र शुक्र है चतुर्थ भाव में करक राशी मानी गई है जिसके चंद्र का पक्का घर चतुर्थ ही है लाल किताब के अनुसार चंद्र के खराब या अच्छा होने की कई इस्तितियां है शुग की निशानी माता को कस्ट सरदी जुकाम दिल से संबंदित रोग या आँख की पुतली की बिमारियां गर के आसपास के नल कुवां तालाप आधिक जल सूख जाना समेदन शीलता एवं भ्रदे में भावनाओं की कमी का होना अत्याधिक बेचेनी और मानसिक तनाव बना रहता है आप महत्या करने के वीचार बार बार आते हैं व्यक्ति गोर निराशावादी हो जाता है सावधनी माता से संबन अच्छे बनाए रखें मा की आग्या की औहलना न करें साफ सोच जल ही ग्रान करें धार्मे की स्थान पर चपल जूते पहन करें न जाएं उपाए मा के हातों से चावल या दही खाकर ही किसी यात्रा का आरंभ करें मंदिर में राजमा के बीज रखें बेटियों को दही चावल या दूद दें प्रते दिन बढ़ के वरक्ष में जल चड़ाएं सोमवार एकादशी और प्रदोस का वरत रखें नाग चिद्वा कर चांदी का तार 43 दिन तक डाल कर रखें